आप श्रवी का श्वागत है आपके चैनल कंपटेटिव टार्गेट क्लासिस पे जैसा कि आप लोग जान रहे हो कि यह वीडियो करेंट अफियर से चुलब रहा हुआ है जो आपके एकजाम में बहुत अच्छे पार्ट निभाने वाले हैं एक अच्छा इसका करेंट अफिय का श्री लग रहा है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले यह वीडियो आप लोग के लिए बहुत हिल्फुल रहने वाले हैं बैसिकली बिहार दरोगा का एकजाम जनवरी में होने वाले इसके साल साथ दिसंबर में बिहार एकजाम भी होने वाला है जो कि जिसमे बहुत सारे कोश्चन आते हैं और फिर होगे आपका 68 वेपेसी उसका भी एकजाम होने वाला है फरवरी मा में तो यह सब को यदि एकजाम क्वालिफाइब करने हैं बाकी सारे एकजाम में भी करेंट अफियर का अहम रॉल होता है यदि आप करेंट अफियर से जूरे कर जाओगे क्योंकि जीके जीएस पर्ट सारे पढ़ते जीके जीएस पर और करेंट अफियर को इग्नौर करते हैं कि यह बाद में उस टाइम एक बूक लेंगे देख लेंगे हो जायाएगा बेसिकली अशारे स्टूडेंट ऐसा ही सोचते हैं कि करेंट अफियर के लिए ज करना परेगा 15-20 कोश्चन ही पर लेकिन परड़े उससे जुरा हुआ रहना परेगा तो आपके सही हो जाएंगे जो कि बिहार दरोगा कभी एकजाम होने वाला है उसमें पीटी कोश्चन यदि आप प्रिभियास यह वाले से जितने भी कोश्चन है उठा कर देखोगे तो जि एकजाम नहीं निकाल सकते हो कि हम मेरा लग बढ़िया है मैं एकजाम निकालना टिक करूंगा सही हो जाएगा कोश्चन यह सब नहीं होता अब पढ़ना परेगा क्योंकि कंपरिशन बहुत टफ हो चुके है यदि एकजाम कौलिफाइग करना है तो आल्रेडी पढ़ना पर आपको किस टाइप का वीडियो चाहिए यदि सिल्यवस से जुरा हुआ वीडियो चाहिए वह भी मैं डाल दिया करूंगे और यदि हमारा चैनल अच्छा लग रहा होती से सब्सक्राइब करें लाइक करें और दोस्तों में सेर करें यह वीडियो आप लोग के लिए बहुत हेलफुल रहने वाले हैं यह ज्यादा लंबा वीडियो नहीं होता है दस से पंदरा मिनट का यह वीडियो रहता है और वह भी दस से पंदरा मिनट में आपके बहुत सारे इंपॉर्टेंट कोश्चन और परहे हुए नोट से निकाले हुए कोश्चन रहते हैं जो आपकी प दूर ही पर हो जो मंतली वाइज आते हैं वह देख लिया करो और फिर देखो कि कितने सारे इंपॉर्टेंट कोश्चन यहां से सॉल्व किये जा रहा है इसलिए इसलिए आप लोग को इस चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और सेर करें आने वाले एक जाम में यह बह चलो आज का पहला कोश्चन है पुर्वोत्तर भारत का पहला मचली संग्राल है पुर्वोत्तर भारत का पहला मचली संग्राल है अरुनाचल परदेश में है पहला तो कोश्चन यहां से सॉल्व हो गया कि पहला पुर्वोत्तर भारत का पहला मचली संग्राल है अरुनाचल यहां पर एक कोश्चन के साथ साथ आपका तीन कोश्चन सॉल्ब के जा रहा है जो कि कोश्चन था पुर्वोत्तर भारत का पहला मचली संग्राले कहा है तो और नाचल परदेश में अब पुछा जागा यह दिए और नाचल परदेश की CM कौन है ते पेमा खांडो और नाचल तीवी रिपोर्ट दौजरवाईस डवलू एच दौअड जारी किया जाता है बैसरिक टीवी रिपोर्ट दौजरवास डवलू ह्यैजरवाईच दौँच की 2021 बैसर ग्रदी AH जाता Sen ये देख लेना अच्छे से पिछले वर्स की तुलना में 4.5% की बिर्धी हुई है यदि पूछा जाएगा बैस्विक टीवी रिपोर्ट कौन जारी करता है तो वह होगा आपका डबलो एचो द्वारा जारी किया जाता है जो कि 2021 में टीवी से 10.6 मिलियन से अधिक लोगों की मिर्तिव हो गई है फिर नेक्स्ट कोस्चन है आपका उत्तर भारत का पहला डाटा सेंटर कहां है तो आपका ग्रेटर नोईडा ग्रेटर नोईडा देश का पहला डेटा सेंटर पार्क इंदौर में देश का पहला डेटा सेंटर पार्क आपका इंदौर में है उत्तर परदेश के मुख्यमंत्री इसका उधगाटन किये थे जो कि CM योगी द्वार उधगाटन किया गया है यहां से भी आपके तिन कोश्चन मिलते हैं पहला कोश्चन तो उत्तर भारत का पहला डाटा सेंटर कहा है उत्तर भारत का ग्रेटर न्योडा यूपी में सेकेंड है प्रेंच उपन 2022 पुरूस यूगल का खिताब किसने जीता है तुग आपका भारत का सात्विक साहिराज चिराग सात्विक साहिराज चिराग यह कोश्चन बहुत ज्यादा इंप्रूर्टेंट रहने वाले इसे देख ले न यह विवी आई कोश्चन रहने वाले हैं गिए धवी कोर्शन रहने वाले हैं फ्रेंट्र ओपन 2022 फ्रूस यूगल का खिताब सात्वीक साही राज चिराग ने जीता है अपने नाम किया है निक्ष्ट कोर्शन है ट्रेक एश्ययकप प्रेक आयोजित किया गया है ट्रेक एसिया कप 2020 कहां आयोजित किया गया है तो यह आपका किरल हो गया है किरल में ट्रेक एसिया कप आयोजित किया गया है निक्ष्ट है जोजीला यूध असमारक जोजीला यूध असमारक यह हो गया आपका ट्रांस लद्दाक में जोजीला दिवस एक नमवड को मनाया जाता है ओप्रेशन वाइशन उप्रेशन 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 में जोचीला दर्रे में भारती है सैनिकों के द्वारा बिरता पुर्फक लड़ाई के जसन में के रूपे मनाया जाते हैं यह एक नमबर को मनाया जाता है निक्स्ट और यह बहुत इंपोर्टेंट कोश्चन मांगर्ड धाम इस टाइप के इंपोर्टेंट कोश्चन पूछ दिया जाता लेकिन वो पता नहीं चलता है क्योंकि यह सब आ जाते हैं जो अंसुना नाम रहते मांगर्ड धाम हैं तो राजस्थान में हैं यह यह पी-एम मुदी द्वारा, राष्टीए समार घोसित क्या गया है؟ यह important question क्योंकि यह पी-एम मुदी द्वारा, खुषित किया गया जो राजस्थान में पहला कौशन तो मानगर्धाम क्या है कहां पर हैं तो राजस्थान में यह पी ए मोधी द्वार राश्ट्री अश्मारा घुषित किया गया तो यह already important हो जाते हैं नेक्स्ट कोश्टन एक्तालिश्वा सार जहां अंतराश्टी पुस्तक मिले कहां रर्व हुआ है एक्तालिश्वा सार जहां अंतराश्टी पुस्तक मिले कहां सार जहां यू एई में यू एई में एक्तालिश्वा सार जहां अंतराश्टी पुस्तक मिले नेक्स्ट है हाल ही में विश्व विद्याले अनुदान आयोग UGC ने सभी उची सिक्षा संसानों को हर साल 11 दिसंबर को भारतिय भासा दिवस मनाने का निर्देश दिया है यहां से भी देखो यदि आप लोग को पूछा जाएगा भारतिय भासा दिवस कब मना जाता है तो 11 दिसंबर को इसे किसने मनाने का निर्देश दिया है तो यह आपका विश्व विद्याले अनुदान आयोग ने जो कि UGC से है हाँ तो यहां पर भी एक कोश्चन के साथ इन कोश्चन आप लोग कर डाल दी हूं कि इंपोर्टेंट रहेगा इसे भी देख लेना क्योंकि मैं यहां पर भारतिय भासा दिवस कि 11 दिसंबर और दिवस वाली कोश्चन तो करेंटा फिर पूछता ही है दिवस हो गया थीम हो हो गया निर्तिय हो गया यह दी आप उस टाइब का भी कोश्चन जानना चाहते हो तो आप कमेंट वोक्स में हमको लिख सकते हो दोस्तों कि आपको टॉपई वायज भी कोश्चन जाने तो मैं भी उस टाइप को इनपॉर्टेंट कोश्चन बनाकर टॉपिक वाई डाल दिय करूंगी जो कि important होते ही है क्योंकि वहां से एक नई question डाल देता है आपका current related question दिवस हो गया तेवहार हो गया निरित्य हो गया फिर आपका यह निधन से हो गया important व्यक्ति से हो गया यह सब question हमेशा पूछता ही है तो next question के ओर चलता है जो कि है आपका हाली में केंद्र सासित परदेश पद्दू चेडी ने एक नमबर 2022 को अपना मुक्ति दिवस मनाया है यहीं मना है वो काहां से मुक्ति हुआ था एक नमबर24 को मुक्ति हुआ था इसलिए मनाया जाता है नेक्स्ट को स्चन है जन् जाते है निर्टे म होत्सव यह राजेवत्सव कब मनाया गया हा हो इसे में शतेड़ि द्वाड़ जिया दौन्ग सब कैसे बनाए गया था झाल